तो इस वीडियो के अंदर आज हम डिसक्स करेंगे 2016 का आपका Contemporary Indian Education का paper CRSU University यानि Chaudhary Ranveer Singh University का paper ठीक है मैं हाँ पर आपके साथ यह paper शेयर इसलिए कर रहे हूं यहाँ पर मैं आप कोई के करके 2016 17 18 19 सभी के यह paper आपके साथ शेयर करूंगी the reason being कि आप जो कहते हैं इंपोर्टेंट questions चाहिए आपको है न तो इंपोर्टेंट questions और कुछ नहीं होते हैं previous year ही आपके important questions होते हैं क्योंकि questions क्या होते हैं repeat होते हैं आप अभी सारे years को paper को analyze करना आप देखेंगे कि सारे questions repeat हो रहे हैं तो पहले मैं आपको यह pattern दिखाती हूं जो कि मैंने आपको 2022 pattern में बताया कि आपका first question compulsory होता है तो यह वो first question है जो कि compulsory question है और आप देख सकते इसके अंदर चार पार्ट है पहला पार्ट है constitutions act related education आपको इसके उपर short note लिखना है दूसरा पार्ट है recommended national policy of education 1986 इसके बारे में सरफशिक्षा अभ्यान और education for technology environment और इन सभी के बारे में मैंने आपको videos available करा रखी है already आप playlist section में जाकर देखना contemporary Indian education में आपको सभी topics मिल जाएंगे और मैं आपको share भी कर दोंगे description में contemporary education की complete playlist आप topic wise देख सकते हैं ठीक है अब मैं आपको बिताती है जो compulsory question होता है यह होता है आपका 4 number का four marks के questions होते हैं सारे के सारे ठीक है तो आपको questions के answer जो है न वो eight sheets में भरने होते हैं जैसे आपका first वाला है न तो इसको आपको कैसे eight ने four sheets में भरना होता है मतलब आप आगे बीचे मिलाके four sheets भरनी है आपको ठीक है चार sheets के अंदर आपको इसका answer लिखना है और आप जब points में बनाके थोड़ा करेंगे न चार sheets आपको पता भी नहीं चलेगा कि कैसे fill हो गई है उसके बाद आते हैं हम बाकी के 8 questions पर आपको दिख रहे होंगे यहां पर बाकी के 8 questions जिन में से आपको any four attempt करने होते हैं वैसे नॉर्मली आपको जैसे unit one में यहां दो question है तो इन में से कोई एक करना होता है ऐसे unit two में से कोई एक unit three में से कोई और unit four में से कोई एक लेकिन अभी आपके पास क्या choice है 2022 के अंदर कि आप कोई भी चार question इस में से attempt कर सकते हो आपकी मर्जी के माल लीजे कि मैं unit one और two प्रिपेर करके गई हूं तो मैंने यह दोनों यहां से कर दिया और यह दोनों यहां से कर दिया तो मेरे कितने नंबर का question होता है आप इसे कितने page में attempt करें देखो यह जो question होता है यह आपके 16 marks का होता है अब देखो यह second question देखो तो मेरा इसमें एक ही पार्ट और पूरा को पूरा आसकते हैं और आपको कितने आठ पेज भरने 16 नंबर का question है आठ पेज भरने आगे पीछे मिला की ठीक है आसानी से बर जाएंगे पॉइंट्स लगाना पॉइंट्स लिखना पहले फिर हर पॉइंट को explain करना हैडिंग देना सुन्दर सुन्दर आप कराम से sheets completely fill हो जाएंग heading पर जादा focus रखना अपना heading से याद करके चले जाना अंदर का content आप अपने आप बना कर लख सकते हो ठीक है तो आप कोई भी मतलब 4 question attempt कर सकते हैं ठीक है आपकी मर्जी के तो यह था आपका 2016 का paper आपको मैं एक पर अब unit 2 के questions भी read करके दे देती हूं unit 2 में आपका fourth question है do critical appraisal of the following secondary education commission के बारे में लिखना है Indian education commission दोनों पर ही video uploaded है मैं फिर से बोल रहे हूं मेरे पास सारी video uploaded है आप जाकर उस playlist को देखेंगे तो आपको बहुत वायदा मिलेगा और सिर्फ मेरे से ही नहीं आप कहीं से भी जाकर इस topic को पढ़ सकते हैं आपको फायदा मिलेगा the point is previous year questions को अच्छे से कर लेजे उसके बाद है write a detailed note on national curriculum framework 2005 ये तो बहुत important question है अगर आप इसको करके जाते हैं तो chances बहुत जादा है इस question के paper में आने के ठीक है उसके बाद है write a detailed note on vocationalization of education in India ये बहुत आसान question है इसके बारे में आप इतना कुछ लिख सकते हो vocationalization मतलब जहां पर हम education से थोड़ा सा हटके courses की बात करते हैं जो skill based courses होते हैं उनकी इसके भी concept of modernization in detail ये भी बहुत ही असान topic है modernization के बारे में किसको नहीं पता हम आजकल modern के जमाने में जी रहे हैं तो मतलब ये जो आपकी 3rd unit है वो तो बहुत easy और बिलकुल scoring unit है उसके बाद 4th unit में देखे write in detail about the inequalities of education in ancient and modern times ancient and modern में education का comparison करना है ठीक है उसके बाद इसके बाद इसके इ in detail the role of teacher in context of universalization education इसका topic भी uploaded इनके सभी question में से कोई भी question नहीं है जो मैंने चानल पर अप्रोड नहीं कर रखा आपके पर teacher का रोल बताना है universal education मतलब जो पढ़के भी नहीं बता सकता है और राम से आठपेच की कहानी लग सकता है और आप से समझ के चलो किंग लिखने को आग ठीक है ना तो कोई परेशानी की बात नहीं बहुत अच्छा होगा तेंशन मतले ना just do it ठीक है और अगर आपको वीडियो पसंद आयो तो अपने फ्रेंड के साथ भी previous year questions ज़रूर शेयर करें क्योंकि बहुत important है अगर आप previous year questions कर जाते हैं तो आपको बहुत help मिलेगी and do subscribe our channel and press the bell icon to get instant notification of all our videos मिलते हैं नेक्स वीडियो में जिसमें हम discuss करेंगे 2017 का question paper contemporary idea and education का that's all thank you